2019 में फिर ये लोग बोलेंगे तुम्हारा दुश्मन मुसल्मान है आप इनसे पूछिए और बल्कि मैं आपसे पहले पूछती हूँ कि मुझे एक बात बताइए आपके अरक्षन का विरोध कौन कर रहा है कोई मुसल्मान कर रहा है बताइए कौन कर रहा है मनुआ भी कर रहा है आपके बेटे रोहित वेमूला को फासी पे चढ़ने के लिए क्या किसी मुसल्मान ने मजबूर किया था आपकी बेटी आसिफा को आठ दिन तक मंदिर के अंदर बंद करके दरिंदों की तरह नोच के पत्थर से उसका सर फोड़ करके क्या किसी मुसल्मा ने किया क्या आपको जाती विवस्था में क्या किसी मुसल्मान ने बांटा क्या बताइए आपके साथ छुआ छूद भेगभाव क्या कोई मुसल्मान कर रहा है आपको साशन सत्ता में आने से रोकने के लिए क्या कोई मुसल्मान परियास कर रहा है नहीं तो फिर आपका द दिख्षा भूमी से मैं जो बात कह रही हूं रोजाना एक घंटा अपने समाज में निकलिये भले दस लोग हो भले बीस लोग हो और उनके बीच में जा करके बोलिये कि हमारा दुश्मन मुसल्मान ना तो था ना है और ना ही कभी होगा और इसका प्रमाड भी मैं आपको दे रही हो कि जब हमारे बाबा साहिब लंदन में गोल में संबेलन में हमारे लिए दो वोट के अधिकार की लड़ाई लड़ रहे थे उस समय भी मुहमद अली जिन्ना और सर आगा खान नाम के दो मुसल्मानों ने बाबा साहब का सहियो किया था किसी मनवादी ने नहीं सहियो हमारे बाबा साहब जब महार में पानी का सत्या गरह कर रहे थे उस सत्या गरह को करने के लिए भी एक मुसल्मान ने अपनी जमीन दी जिस पे बाबा साहब खड़े हो कर अपना भाशन किये थे हमारे जोतिबार आओ फूले जो औरत की सिक्षा के लिए पहला स्कूल खोले उस स्कूल को खोलने के लिए भी उस्मान शेख नाम के एक मुसल्मान अपनी जमीन दी थी उस्मान शेख की पत्नी हमारी अजीज हम्मी फातिमा शेख वो दूसरी मुसलिम महिला थी जिसने औरतों की सिक्षा के लिए माता सावित्री बाई फूले के साथ में रोज गीचड औ और गोबर सहती थी हमारे बाबा साहिब जब संविधान सभा में नहीं जाने दिया इन लोगों ने तो यह बोला था कि ए तेली तमोली कुनभी कुनभटो को क्या संसद में जा करके हल चलाना है इनी लोगों ने बोला था बाबा साहिब तुम्हारे संविधान सभा की खिड तो कैसे दुश्मन हुआ आप मुझे ये बताईए कि हमारे बाबा साहिब जब मौलवी जिनके इंसिट्यूट में मैं पढ़ाती हूँ मौलवी बाबा साब के हाथों का पानी पीने के लिए तैयार नहीं थे उस समय मौलाना हजरत मोहानी ने अपने घर में रोजा इस्तार की खाना खिलाया तो मुसल्मान ने तो आपके साथ चुवा चूद भी नहीं किया और सबसे बड़ी बात है मैं धन्यवाद करती हूँ मैडम आपका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो हमारी बेनेजीर माड मेडम के पास अवसर था पाकिस्तान जाने का लेकिन मैं हाथ जोड करके आपको शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने कहा कि नहीं ये भारत देश हमारी जनम भूमी है ये भारत देश हमारी करम भूमी है अपने देश को छोड़ करके हम कहीं नहीं जाएंगे तो जब ऐसा ऐस हमारे मुसल्मान भाइयों ने हमारे साथ में किया तो आपका दुश्मन मुसल्मान कैसे हुआ तो आपका दुश्मन है कौन सबसे बड़ी बात है दुश्मन कौन है आपका यह जानिये आपका दुश्मन वो है जिसने आपको जाती वैवस्था में बांटा आपका दुश्मन ऒहाँ जो आपके बाबा साथ कि सम्मिधान को ख़तम करने के परियास कर रहा है, आपका दुष्मन वहाग जिसने आपके बेटे रोहित वहित मुला को को फासी पर चड़ने के लिए मजबूर किया, आपका दुष्मन वहें जो आपके अरक्षन का विरोथ करता है, जो बाबा साहब की उंगली तोड़ता है, चश्मा तोड़ता है, हाथ तोड़ता है, और ये काम मुसल्मान कभी नहीं करता है, इसलिए दो हजार उननीस में ध्यान रखिएगा, कि आपको ये काम आज से शुरू करना है, अभी साथ आट महीना इलेक्शन के लिए है, ये काम से शुरू करना है, फिर से बोलेंगे ये, सारे हिंदू एक हो जाओ, तुम्हारा दुष्मन मुसल्मान है, कहते हैं, मुसल्मान गदार है, अगर मुसल्मान गदार है, तो इन गदारों को दमाद किसने बना के रखा है, हमने बनाये, हमने बनाये, तुम दमाद भी बना लो इन लोगों ने यही नारा दिया, सारे हिंदू एक हो जाओ, तुम्हारा दुश्मन मुसल्मान है, और सभी लोगों को लगा कि सच में वो हिंदू हैं, और यह लगा कि चमारों को छोड़ो, यह हाथी वाले हैं, आहिरों को छोड़ो, यह तो साइकल वाले हैं, और बाकी सब क कहा कि सारे हिंदू एक हो जाओ सारे लोगों को गलत फेमी हुई कि सच में हिंदू है इसी रे फोटो दिखाए शाहरुखान का ब्याहकरा दिये अमरिश्पूरी से कि यह हुआ उतर परदेश में 2017 में और यह काम शायद महराष्ट में रेगुलर होता रहता होगा मुझे बहुत जादा राजनिती की बात महीं करने अंतमे में आपको बस इतना काऊंगी कि जो हमने साहा कांशी राम का नारा था उस नारे को थोड़ा सागे बढ़ाया है और उ सल्मान इस नारे को आप महराष्ट में वी चरिताक कीजिए और एक नारा और इसके साथ हात में चल रहा है वो नारा उमने दिया है कि छोड़ दो साशक बनने पे जोड़ दो जम्चा बनके रहोगे तो थोड़े समय का फाइदा होगा राजा बनके रहोगे तो तुमारी अ आवाज केवल मेरी नहीं है यह आवाज आप सब लोगों की है यह आवाज उस आसिफा बेटी की है यह आवाज रोहित वैमुला की है यह आवाज हमारे सारे बहुजन समाज की है वह आवाज है कि जब जुल्मते बढ़ जाएं बहुत यह जुल्म जो कर रहे हैं हमारे पर जब जुलमते बढ़ जाए बहुत, एक लौ जलाना लाजिम है, जब हाकिम ही गुमरा करे, एक आवाज उठाना लाजिम है, जब कातिल संग हाकिम हो, हर लब पर एक पहरा हो, जब सहमी सहमी गलिया हो, जब खौफ का आलम गहरा हो, आवाम जगाना लाजिम है, आवाज उठा चार सुप्रीम कोट के जजज निया करके बोला था कि सब कुछ सही नहीं चल रहा है जब मुंसे भी घबराने लगे जब ताले लबो पे लग जाए जब अपने आग लगाने लगे इल्जाम लगाना लाजिम है आवाज उठाना लाजिम है हम गोरी लंकेश नहीं बनना चाते हम कलबरगी नहीं बनना चाते हैं